हेलो ऑल, इस लेक्चर में हम देखते हैं कि सेल्स रिटर्न की एंट्री कैसे करते हैं जीएसटी के साथ। तो सेल्स रिटर्न की एंट्री जीएसटी के साथ अगर आपको सीखना है तो आपको सेल्स की एंट्री भी पता होनी चाहिए जीएसटी के साथ क्या होती है। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में परचेज रिटर्न की एंट्री सीखी थी जीएसटी के साथ, तो उसमें हमने परचेज की एंट्री भी देखी थी कि क्या होता है परचेज की एंट्री जीएसटी के साथ। ठीक है, तो अब सेल्स रिटर्न की एंट्री जीएसटी के साथ कैसे करते हैं। तो ये तो देखो आपका ये है आपका बिजनेस, ये है आपका बिजनेस। और आप सेल किसको करते हो? आप सेल अपने करते हो कस्टमर्स को या फिर डेटर्स को। डेटर्स बोल सकते हैं। डेटर्स कौन होते हैं हमारे? क्रेडिट कस्टमर्स, यानी कि जिन कस्टमर्स को हम उधार बेचते हैं उनको हम डेटर्स बोलते हैं। ठीक है, तो अब आपने क्या किया, आपने सेल किया। ठीक है, कितने का सेल किया आपने? पचास हजार रुपए का सेल किया। ठीक है, और मान लो आपका सीजीएसटी और एसजीएसटी का रेट है नाइन परसेंट। ठीक है, तो सेल को आपने सेल किया पचास हजार रुपए का, तो जब सेल की एंट्री करोगे तो उस पे सीजीएसटी एसजीएसटी लगाओगे। और इंपॉर्टेंट बात आपको क्या पता होना चाहिए, सेल्स के साथ आउटपुट सीजीएसटी लगता है या आउटपुट एसजीएसटी लगता है या आउटपुट आईजीएसटी लगता है। ठीक है, तो सेल्स की एंट्री आप कैसे करोगे? सेल्स की एंट्री में क्या होता है, कैश आ जाता है तो कैश को डेबिट करते हैं, यहाँ तो उधार मान रहे हैं, तो उधार मान रहे हैं तो आप क्या करोगे, डेटर्स अकाउंट डेबिट, ठीक है, टू सेल्स। अब सेल्स कितने की है? पचास हजार रुपए की है। अब उस पे जीएसटी भी लगेगा, तो सेल्स के साथ क्या क्या लगता है? आउटपुट जी आउटपुट जीएसटी लगता है। तो यहाँ पे लगेगा आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी। ठीक है, तो क्वेश्चन में या तो आपको सीजीएसटी एसजीएसटी दे रखा होगा या फिर आईजीएसटी दे रखा होगा। आईजीएसटी किसके लिए लगता है? इंटर स्टेट सेल्स के लिए। और सीजीएसटी आईजीएसटी किसके लिए लगता है? Within the state. Within the state अगर सेल है, परचेज है या ट्रांजैक्शन है तो सीजीएसटी और आईजीएसटी लगता है। तो अब देखो आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी का रेट नाइन परसेंट है, तो नाइन परसेंट कितना होता है पचास हजार का? इसका नाइन परसेंट होता है फोर्टी फाइव हंड्रेड और फोर्टी फाइव हंड्रेड। ठीक है, तो अब डेटर पे कितना अमाउंट हो गया? Fifty nine thousand rupees. तो ये आपने सेल की एंट्री कर दी है। ठीक है, अब क्या हुआ, पचास हजार में से दस हजार का सामान हमने गलत भेज दिया या फिर डिफेक्टिव था, जो भी रीजन था, तो क्या हो गया, ये सेल्स रिटर्न आ गया। और सेल्स रिटर्न को Returns Inwards भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो बिजनेस में अंदर की तरफ आता है, तो रिटर्न होके इनवर्ड्स अंदर बिजनेस में आ रहा है, इसका मतलब क्या है, सेल्स रिटर्न है। ठीक है, तो सेल्स रिटर्न की एंट्री हम कैसे करते हैं? तो सेल्स रिटर्न की एंट्री के लिए हम क्या करेंगे, सेल्स रिटर्न को डेबिट कर देंगे पहले। Sales Returns को मैंने डेबिट किया, कितना सेल्स रिटर्न आया है, दस हजार रुपये। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, ये आउटपुट सीजीएसटी और एसजीएसटी को रिवर्स करना है। तो यहाँ पे मैं डेबिट क्या करूंगा, आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी, इनको डेबिट करो, इनको डेबिट करो। दस हजार पे कितना होता है, नौ परसेंट, नौ सौ रुपये और नौ सौ रुपये। और किससे आया उसका नाम लिखोगे, नाम नहीं है तो हमने लिख दिया डेटर्स। ठीक है, तो कितना हो गया ये, ग्यारह हजार आठ सौ रुपये। ठीक है, तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात समझने वाली क्या है, सेल्स रिटर्न में इनपुट जीएसटी नहीं लगता है। ठीक है, आउटपुट जीएसटी रिवर्स होता है। यहाँ पे आउटपुट सीजीएसटी क्रेडिट होता है नॉर्मली, लेकिन यहाँ पे आउटपुट डेबिट हो गया। ठीक है, तो बहुत कम ही ट्रांजेक्शन है जहाँ output GS output GST debit होता है। तो सेल्स रिटर्न के साथ आउटपुट सीजीएसटी हमने लगाया नहीं है, जो पिछला जो लगा दिया था उसको हमने रिवर्स किया है, है ना। आप एक चीज देखो, आपने सेल की है पचास हजार की, ठीक है, तो पचास हजार पे टैक्स लग गया और उसके बाद दस हजार का सामान वापस आ गया, तो आपकी नेट सेल कितनी हो गई? आपकी नेट सेल क्या है, नेट सेल तो आपकी कितनी है, चालीस हजार। तो देखा जाए तो चालीस हजार पे ही तो टैक्स लगना चाहिए। और यहाँ पे पहले आप क्या है, forty five hundred, forty five hundred जब लगा दिया था तो आपने क्या किया, पचास पे टैक्स लगा दिया। तो अब उसको पचास हजार पे जो टैक्स लगाया है उस पे चालीस हजार पे के टैक्स, चालीस हजार की अमाउंट पे टैक्स करने के लिए हमने क्या है, जो दस हजार पे जो एक्स्ट्रा लगा था उसको कैंसिल कर दिया। तो ये जो आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट जीएसटी है, ये हमने क्या किया है, कैंसिल किया है, जो पहले लगा दिया था, या फिर हम बोलेंगे इसको रिवर्स किया है। ठीक है, तो जब भी आप सेल करते हो और उस पे जीएसटी लगाते हो, और सेल्स पे तो आपको पता होना चाहिए कि आउटपुट जीएसटी लगता है, और उसको जब हम रिटर्न करते हैं या फिर उसको कस्टमर रिटर्न करता है हमको, तो हमें क्या है, वो सेल वाला जो जीएसटी था आउटपुट वाला उसको रिवर्स करना है। ठीक है, तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि परचेज रिटर्न की ट्रांजैक्शन में परचेज वाला जीएसटी रिवर्स होता है, और सेल्स रिटर्न की ट्रांजैक्शन में सेल्स वाला जो टैक्स लगा था, सेल्स के टाइम पे जो आउटपुट टैक्स लगा था उसको हम रिवर्स करेंगे, कैंसिल करेंगे, क्योंकि वो पहले पचास हजार का सामान बेचा और दस का सामान वापस आ गया, तो अब देखा जाए तो चालीस का ही तो बेचा, तो वो जो दस पे जो एक्स्ट्रा टैक्स लगा था उसको कैंसिल नहीं करेंगे हम। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे हमने आउटपुट सीजीएसटी और आउटपुट एसजीएसटी को रिवर्स कर दिया। तो ये थी आपकी एंट्री सेल्स रिटर्न की, जब जीएसटी उस पे लगता है सेल्स पे, और सेल्स रिटर्न में जीएसटी कैंसिल होता है। So that is it for this lecture, thank you.